हम लोग बात कर रहे थे भौतिक भूगोल के बारे में और इसमें लास्ट क्लास में आप लोगों ने देखा होगा कि हम लोगों ने झीलों के बारे में पढ़ा था और विस्तार से चर्चा हम लोगों ने की थी। आज की इस क्लास में हमें बात करनी है चट्टान के बारे में कि चट्टान का निर्माण किस तरह से होता है, चट्टान कहते किसे हैं आप लोग, कितने तरह की होती हैं, इनकी विशेषताएं क्या-क्या हैं और इनमें कौन से जीवाश्म मिलते हैं कौन चट्टान में, ये सब देखेंगे। और याद रखिए सभी क्लासें आपकी UPSC सिविल सर्विस यानी कि ias और स्टेट PCS को ध्यान में रखते हुए कवर की जा रही हैं, तो बहुत ही विस्तार से कवर हो रही हैं। और अगर आप लोग भी किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप लोग स्कूल टाइम में हो, कॉलेज टाइम में हो, अगर आपके एग्जाम में भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं भौतिक भूगोल से, तो ये क्लासें आप लोगों के लिए भी महत्वपूर्ण हो सकती हैं। और इसके लिए एक सेपरेट आपकी प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है जिसका नाम रखा गया है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। और इसमें सभी क्लासें आपको मिल जाएंगी, चाहे वो संविधान की हो, इतिहास की हो, भूगोल की हो या अर्थव्यवस्था की हो या विज्ञान की हो, तो वहां जाकर आप लोग देख सकते हैं। कोई आपका सवाल है रहता है, कोई सुझाव रहता है तो आप लोग जरूर बताया करिएगा, ठीक है। देखिए सबसे पहले आप लोगों ने पिछली क्लासों में किसके बारे में पढ़ा होगा? ज्वालामुखी के बारे में जरूर पढ़ा होगा आप लोगों ने। और ज्वालामुखी के बारे में पढ़ा होगा तो आपको मालूम होगा कि ज्वालामुखी से क्या निकलता है, लावा निकलता है, मैग्मा निकलता है। और मैग्मा निकलेगा, जैसे मैग्मा बाहर भी तो निकलेगा, तो आप देखते हैं कि वो ठंडा होकर जमेगा भी तो। तो मान लीजिए कि आप देखेंगे यहां से आपका मैग्मा यानी कि लावा निकल रहा है, गर्म रहता है, ये जाकर आप देखें यहां आकर जम जाएगा। क्या हो जाएगा? जम जाएगा। तो इसी को आप लोग क्या कह देते हैं? आग्नेय चट्टान या आग्नेय शैल कह देते हैं। ये आप लोग याद रखिएगा। कुछ भाग बाहर आकर जमता है, कुछ आप देखते हैं कि अंदर कोई सुराग मिल जाता है तो वहां उनमें आप देखेंगे जम जाएगा, तो उसे आप लोग क्या कहते हैं? ये ऊपर वाला हिस्सा आप देखते हैं कि बेसाल्ट का बना रहता है, ये बेसाल्ट हो जाता है। नीचे आप देखेंगे ग्रेनाइट आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। और इसके बाद आप देखेंगे कि आग्नेय शैल का निर्माण हो गया, यानी कि आग्नेय चट्टान बन गई। और आप सभी जानते हैं कि बाहर जमने के बाद इस पर कई कारक भी काम करने लगेंगे, जैसे अपरदन हो गया, फिर आप देखते हैं कि आपका अपरदन अपक्षय हो गया, ये काहे से होता है? ये सब आप देखते हैं कि वायु हो, पवन हो, जल हो, इनके द्वारा ये काम करने लगते हैं ये बल। तो इसमें आप देखेंगे कि क्या रहेगा, इससे रहेगा आप लोग देखेंगे कि अपक्षय और अपरदन के विभिन्न साधनों द्वारा जो आपकी मौलिक चट्टानें हैं, जो आप देखते हैं आग्नेय चट्टानें हैं, उनमें आप देखेंगे विघटन होगा, वियोजन होगा, टूटेंगे वो और आगे जमकर आगे जाकर एक स्थान पर रुकेंगे, जमेंगे, उसी को आप लोग अवसादी चट्टान कह देते हैं। क्या कह देते हैं? अवसादी चट्टान या अवसादी शैल कह देते हैं। फिर आप देखते हैं कि ताप दाब काम इन पर भी करेगा, अवसादी शैल पर भी करेगा और आग्नेय शैल पर भी करेगा, इनका रूप बदलेगा तो उसे आप लोग रूपांतरित चट्टान कह देते हैं, रूपांतरित शैल कह देते हैं। और मुझे लगता है कि इनका आप लोग अगर शब्दों को अच्छे से गौर से पढ़े ना, समझे ना, तो इनके शब्दों से ही आप लोगों की को इनकी परिभाषा मालूम चल जाएगा, इनके बारे में मालूम चल जाएगा, तो ये आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। और यहाँ आप लोग देख रहे होंगे आग्नेय शैल हो गई, अवसादी या परतदार शैल और कायांतरित या रूपांतरित शैल हो गई है। यानी कि आप देखिए आग्नेय शैल यानी कि अग्नि, यानी कि आप देखते हैं कि लावा क्या रहता है, गर्म रहता है, अग्नि रहती है, और आप देखते हैं उसका जमने से जो सेल बनती है उसे अग्नि सेल कह दीजिए। और फिर आप देखते हैं कि इसमें अवसाद आएगा और परतें हटेंगी और एक जाकर एक जगह जाकर परतें जमेंगी, तो उसे आप लोग परतदार सेल कह देते हैं। और इसमें आप देखते हैं कि इनके रूपों में परिवर्तन भी होगा कई कारकों के कारण, तो इसे आप लोग रूपांतरित सेल कह देते हैं, कायांतरित सेल भी कह देते हैं। तो मुझे लगता है कि इन्हें शब्दों को अगर आप लोग गौर से पढ़ें ना, तो इन्हें आप लोग बेहतर पढ़ पाएंगे, बेहतर समझ पाएंगे। अब चलिए हम लोग किताबी परिभाषा पर चलते हैं और किताब में क्या-क्या लिखा है उसे पढ़कर उसे भी हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। और आप सभी जानते हैं कि जानेंगे कि आग्नेय शैल जो होगी, इसमें आप देखते हैं गर्मी के कारण सब कुछ जलकर राख हो जाएगा, तो इसमें आप लोगों को जीवाश्म नहीं देखने को मिलेंगे। यहाँ आप देखते हैं एक कहावत आप लोगों को याद आ जाएगी, वो कहते हैं कि जो जितना जलता है उतना कीमती बनता है। तो यहाँ आप लोगों को लोहा देखने को मिलेगा, यहाँ आप लोगों को हीरा देखने को मिलेगा इन चट्टानों में, यहाँ आप लोगों को सोना देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये आप लोग याद रखिएगा। और जो परतदार अवसादी शैलें होंगी इसमें आप लोगों को खनिज तेल देखने को मिलेगा, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि यहाँ से आप देखते हैं कि परत हटते हटते यहाँ अवसाद के रूप में जमती जाएगी और यहाँ आप देखेंगे कई पशु होंगे, पक्षी होंगे, वो दब जाएंगे, लाखों साल तक दबे रहेंगे। तो उन्हीं से तो आप देखते हैं कि, कि कोयला हो, तेल हो, ये सभी बनता है, ठीक है। तो ये आप लोग याद रखिएगा। और इसी से आप देखते हैं कि कमजोर परत भी रहेगी, ये मुलायम भी रहेगी, तो इसी से आपका चूना पत्थर हो, या आप देखते हैं कि जो ताजमहल आप लोग देखते हैं ना, वो भी इन्हीं चट्टानों से बना हुआ है, ठीक है, परतदार या अवसादी शैलों से। देखिए हमारी प्यारी पृथ्वी है और इसमें आप देखेंगे ये एशिया है हमारा, और इसमें भारत आपको देखने को मिलेगा। ये आपके पड़ोसी में पाकिस्तान है, अफगानिस्तान है, चाइना, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार, और आप देखेंगे ये श्रीलंका है, जलीय सीमा हमारी लगती है, पाक जलडमरू, मन्नार की खाड़ी आप लोगों को देखने को मिलेगी।
तो आप देखेंगे पृथ्वी का निर्माण गैसीय पुंज के शीतलन और ठोसीकरण के फलस्वरूप हुआ है और ऊपरी पवड़ी यानी कि ऊपरी क्रस्ट ठोस अवस्था में और जिसे चट्टान चट्टान की संज्ञा प्रदान की जाती है और इसके अंतर्गत ग्रेनाइट, बलुका पत्थर जैसे कठोर चीका तथा रेत जैसी कोमल खड़िया और चूना पत्थर जैसे प्रवेश से चट्टानें देखने को मिलेंगी। बाह्य पपड़ी के सृजन के पश्चात इसका अपरदन और रूपांतरण बड़े पैमाने पर हुआ है और फलस्वरूप इनके स्वरूप और गुण में भिन्नता उत्पन्न हो गई है। इसी के आधार पर चट्टानों को आग्नेय, अवसादी और कायांतरित चट्टानों में विभाजित किया गया है। और स्थल रूपों के उद्भव, विकास और विनाश में चट्टानों की स्थिति, प्रकृति, संरचना, प्रकार का आदि का प्रभाव पड़ता है। और सरल अथवा जटिल स्थल रूपों का निर्माण स्थान सापेक्ष भूगर्भिक संरचना पर निर्भर करता है। अब आप देखिए, यही बता देता हूं आप लोगों को कि मान लीजिए ये ज्वालामुखी है, क्या है? ज्वालामुखी है। इससे आप देखेंगे यहां से लावा निकल रहा है, मैग्मा निकल रहा है। यहां जाकर आप देख रहे हैं कि ठंडा होगा, जम जा रहा है। ये आपकी हो गई अग्नेय सेल। फिर आप देखते हैं कि इस पर कई बल कार्य करने लगेंगे बाहर आकर, तो आप देखेंगे इसकी परतें हटेंगी, अवसाद होगा इसमें और आगे जाकर ये क्या हो जाएगा, यहाँ जम जाएगा। तो इसे अवसादी सेल कह देंगे, अवसादी चट्टान। फिर आप देखें कि इन पर ताप दाब भी काम करेगा तो इनका रूप भी बदलेगा, रूप बदलेगा, जो चट्टानें बनेंगी तो उन्हें आप लोग रूपांतरित सेल कह देते हैं, रूपांतरित चट्टान कह देते हैं। चट्टान का तात्पर्य अगर आप देखें तो पृथ्वी का बाह्य कठोर भाग पपड़ी कहलाता है और इसके नीचे का भाग आधा स्तर के रूप में जाना जाता है। और पपड़ी के ऊपरी उठे हुए भाग को स्थलमंडल और जल युक्त नीचे धसे भाग को आप लोग जलमंडल कहते हैं। और कठोर क्रस्ट का निर्माण अनेक तत्वों से होता है और इनमें आठ तत्व हैं। इनमें आप देखेंगे ऑक्सीजन आपका छियालीस दशमलव आठ परसेंट, यानी कि आप देखिए पृथ्वी है, ऊपरी क्रस्ट आप लोग देखेंगे जो इसी की बात हो रही है, ये स्थलखंड कहलाता है ना, तो इसी की बात। ये आठ तत्वों से मिलकर बनता है। ऑक्सीजन इसमें छियालीस दशमलव आठ परसेंट, ये प्रीलिम्स में इस तरह के फैक्ट पूछ लेगा। सिलिकॉन आप देखेंगे सत्ताईस दशमलव बहत्तर परसेंट, एल्यूमिनियम आठ दशमलव तेरह परसेंट, कैल्शियम तीन दशमलव तिरसठ परसेंट, लोहा पाँच दशमलव जीरो जीरो परसेंट, सोडियम दो दशमलव तिरासी परसेंट, पोटेशियम आप देखेंगे दो दशमलव उनसठ परसेंट और मैग्नीशियम आपका दो दशमलव जीरो नौ परसेंट का योगदान अत्यंत महत्वपूर्ण है। और इनके द्वारा पपड़ी का अंठानवे दशमलव जीरो जीरो भाग निर्मित होता है इन्हीं तत्वों से, इन्हीं पदार्थों से। शेष दो भाग, दो परसेंट भाग निर्माण सत्तर तत्वों के सहयोग से होता है।
और इस पपड़ी को प्रायः चट्टान कहा जाता है, परंतु भूगोल में इसका प्रयोग विशिष्ट अर्थों में किया जाता है। तो आप लोग सीधा सा कहिए कि चट्टान जो ऊपरी परत है, जिसे आप लोग स्थल मंडल कहते हैं, क्या कहते हैं? स्थल मंडल कहते हैं। इस पर आप देखते हैं कि कठोर क्रस्ट का निर्माण, जो कठोर है, जो कठोर चट्टाने हैं, उनका निर्माण आठ तत्वों से मिलकर बनता है। इसमें ऑक्सीजन भी शामिल है आपका, सिलिकॉन भी शामिल है, एल्यूमिनियम भी शामिल है, कैल्शियम भी, लोहा, सोडियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, सबसे ज्यादा इन्हीं का योगदान है इसके निर्माण में, ठीक है। और चट्टान, चट्टान में कोमल तथा कठोर सभी तत्वों को सम्मिलित किया जाता है और साथ ही साथ यह बलुका पत्थर और ग्रेनाइट की भांति कठोर, चीका तथा रेत की भांति मुलायम और खड़िया मिट्टी तथा चूना पत्थर की भांति प्रवेश, स्लेट की भांति अप्रवेश भी हो सकती है। और अनुमानता चट्टानों की रचना में 2000 से अधिक खनिजों का योगदान है। अब आप देखेंगे अग्नेय चट्टानें हैं जो वो कठोर रहेंगी, और जो आप लोग अवसादी चट्टानें देखेंगे वो मुलायम मुलायम रहेंगी, अवसाद से बनती हैं, परतदार परत बनती हैं रहेंगी। और सीधी सी आप लोग बात लीजिएगा, आप देखिए कि आप लोगों ने देखा होगा दिल्ली के आसपास के कूड़े के कचड़े आप लोग देख लीजिए, आपने देखा है कि उसमें जानवर मर रहा है कोई, उसे फेंक दे रहे हैं, उस पर आप देख रहे हैं कचरा जमता जा रहा है, वही और कचरा जमता जा रहा है, वो आप देखेंगे एक तरह से आप कह देंगे अवसाद चट्टानों का निर्माण हो जाएगा कुछ समय के बाद, समझ रहे हैं। उसी में आप देखिए पशु दबे होंगे, पक्षी दबे होंगे, तो जीवाश्म आप बन जाएंगे और आप देखेंगे उसी से आपका तेल और कोयला बन जाएगा। लेकिन इन्हें बनने में एक नॉर्मल प्रक्रिया है, आप देखिए हजारों साल लगते हैं, लाखों साल लगते हैं। और इसीलिए आप देखते हैं कि तेल, जो कच्चा तेल है, कोयला है, इसको लेकर चिंता भी जताई जाती है कि इस पर हम लोग अधिकतर आप देखते हैं ऊर्जा के लिए इन्हीं स्रोतों पर हम लोग निर्भर हैं। और नवीन ऊर्जा पर हम लोग ध्यान दे रहे हैं आजकल कि आप देखिए सूर्य भगवान से ऊर्जा बनाएंगे हम लोग, पानी से ऊर्जा बनाएंगे, वायु से ऊर्जा बनाएंगे, क्योंकि ये सब जब तक रहेंगे धरती पर तभी तक हमारा जीवन संभव है, ठीक है। और आप देखेंगे पेट्रोल डीजल खत्म हो जाएगा, कोयला खत्म हो जाएगा एक समय के बाद। और आप देखिए हमारे देश में हम लोग तो बाहरी देशों पर निर्भर हैं, हम लोग आयात करते हैं कच्चा तेल। स्थल रूपों के निर्माण में शैलों का विशेष महत्व होता है और इसके इनके स्वभाव की भिन्नता स्थल रूपों में भिन्नता उत्पन्न कर देती है। और आप देखेंगे कि भिन्न भिन्न प्रकार की शैलों में भिन्न भिन्न प्रकार के स्थल रूप निर्मित होते हैं और इसी आधार पर कहा जाता है कि भूगर्भिक संरचना स्थल रूपों के विकास में महत्वपूर्ण नियंत्रण नियंत्रक कारक होती है। और चट्टानों को वातावरण पर का प्रभाव भी परिलक्षित होती है। अब आप देखिए अलग अलग चट्टानों से अलग अलग स्थल मंडल जो बना होगा, स्थल बना होगा, उसका आप सभी जानते हैं कि अलग अलग ही होगा, अलग अलग भिन्न भिन्न ही होगा। और जिस प्रकार का वातावरण होता है उसी प्रकार की चट्टानें बनती हैं। यदि वातावरण का परिवर्तन होता है तो चट्टानों में परिवर्तन होना स्वाभाविक रहता है। व्यापक जलवायु परिवर्तन का प्रभाव केवल चट्टानों पर ही नहीं, चट्टानों पर ही नहीं, आप देखेंगे कि और भी आपका चट्टानों पर ही नहीं पड़ता है, बल्कि उन पर निर्मित स्थल रूप में भी प्रभावित होती हैं। और ऐसी दशा में या तो प्राचीन स्थल रूप नष्ट हो जाएंगे या प्राचीन स्थल रूपों में नवीन स्थल रूपों का निर्माण होगा। और चट्टानें भी वातावरण के वातावरण के अनुसार परिवर्तित होती हैं। उदाहरण के लिए मरु प्रदेशों की जलवायु शुष्क होती है। यदि यहाँ की जलवायु आर्द्र अथवा उष्णार्द्र हो जाए तो जलीय प्रक्रम सक्रिय हो जाएगा और बड़े पैमाने पर परतदार शैलों का निर्माण निर्माण होगा। और ताप द, ताप के दबाव से भी चट्टानों में कायांतरण की प्रक्रिया होती है, यानी कि ताप भी चट्टानों पर प्रभाव डालता है और फलस्वरूप अवसादी सेल कायांतरित अथवा रूपांतरित सेल में परिवर्तित हो जाता है। ये आप लोग देख रहे हैं ना, ताप के कारण अवसादी जो सेल हैं वो कायांतरित या रूपांतरित सेल में ताप के कारण परिवर्तित हो जाती हैं। और चट्टानों की अगर हम लोग वर्गीकरण की बात करें तो चट्टानों की उत्पत्ति भिन्न भिन्न समय में भिन्न भिन्न प्रक्रिया से हुई है। प्रारंभ में पृथ्वी तप्त तरल गैसीय पुंज के रूप में थी और शीतलन की प्रक्रिया के फलस्वरूप ठोसीकरण की क्रिया हुई है और कालांतर में इसका बाह्य भाग ठोस रूप धारण कर लिया और फलस्वरूप आग्नेय शैल का निर्माण हुआ। ये पहले कहा जाता है कि देखिए जो पृथ्वी है हमारी बहुत ही आप देखते हैं कि गर्म हुआ करती थी और तरल आप देख रहे हैं तो उसी में आप देखते हैं कि जो जम गया है उसी की बात हो रही है। और कालांतर में इसका बाह्य भाग ठोस रूप में धारण कर लिया गया है, फलस्वरूप आप देखेंगे आग्नेय शैल का निर्माण हुआ है। एक तरह से आप लोग ज्वालामुखी के जरिए अगर आप लोग इसे समझें तो मुझे लगता है कि बेहतर समझ पाएंगे। अब आप देखिए कि तरल है, ज्वालामुखी जो लावा निकलता है, तरल है, गर्म है, वो एक जाकर ठंडा हो रहा है, वो जम जा रहा है, उसी से आप देख रहे हैं कि आग्नेय शैल बन रही है। ठीक है, अपरदन के कारकों द्वारा अपरदन और निक्षेप की क्रिया बड़े पैमाने पर हुई। फिर इसमें किसमें, आग्नेय शैल में, जो आग्नेय शैल आप देखते हैं पहली प्राइमरी सेल बनी उसी पर आप देखेंगे और फलस्वरूप आप देखेंगे परतदार सेल का निर्माण हुआ और कालांतर में ताप और दाव दबाव के कारण आग्नेय और परतदार सेलों का रूपांतरण हुआ है और इससे रूपांतरित सेल का निर्माण हुआ है। और सेलों की उत्पत्ति और भौतिक और रासायनिक गुण भिन्न भिन्न होता है। उत्पत्ति और गुणों के आधार पर सेलों का निम्नांकित वर्गीकरण प्रस्तुत किया जाता है। यानी कि कहने का मतलब सीधा सा ये है, आप लोग समझिए। ये आप देखिए, ये लावा निकल रहा है, मैग्मा निकल रहा है, ये आप लोग देखिए ये जम जा रहा है, अग्नि सेल बन जा रही है। इसमें आप देखेंगे कई कारक इस पर काम करेंगे, अपरदन होगा, अपक्षय होगा इसका, और यहाँ आप देखेंगे कि ये जम जाएगा तो ये आपकी अवसादी सेल हो जाएगी। परत, एक परत आ रही है, फिर दूसरी परत जमते जा रही है, तो ये परतदार चट्टान हो गई। फिर आप देखते हैं कि ताप दाब के कारण इनमें परिवर्तन होगा और ये आप देखेंगे क्या बनेगा, अवसाद आपकी रूपांतरित सेल बन जाएगी। क्या बन जाएगी, रूपांतरित सेल बन जाएगा, यानी कि रूप परिवर्तित हो रहा है इनका। ठीक है, बनावट के आधार पर आप देखेंगे कि आग्नेय शैल, फिर आप देखेंगे दूसरी अवसादी शैल और तीसरी रूपांतरित शैल। आग्नेय शैल, सबसे पहले हम लोग आग्नेय शैल के बारे में बात करते हैं। आग्नेय शैल अत्यंत कठोर होती है और इसकी संधियों में जल बड़ी कठिनाई से प्रवेश करता है। अब आप लोगों को एक उदाहरण देता हूं। आप लोग देखिए कि आप लोगों ने एक काम किया होगा बचपन में, आप लोग पॉलीथीन आती है ना जो प्लास्टिक की, उसे आप लोग जलाते थे, उसमें आग लगाते थे, वो पूरा पिघल जाता था। फिर आप देखते थे कि उसे आप लोग किसी से करके आप लोग गोल बनाकर एक गेंद का आकार दे देते थे और उसे आप पानी में डाल देते थे, ठंडा कर देते थे, तो वो जम जाती थी। और फिर आप देखिए उसमें आप लोग पानी डालिए, उसके अंदर पानी नहीं जाएगा क्योंकि वो कठोर है और जम चुकी है और बड़े मुश्किल से जाएगा, अगर जाएगा तो उसी को आप लोग आग्नेय शैल कह रहे हैं। और इसमें संधियों में जल बड़ी कठिनाई से प्रवेश करेगा और जब अपक्षय की क्रिया गहराई तक होती है तब संधियों के माध्यम से इसमें जल प्रवेश करता है। अब आप देखिए वो गेंद, आपको उदाहरण के लिए बता रहा हूं, उस गेंद पर आप देखिए कई कारक लग रहे हैं। पानी गिरता, आप देखिए पानी के नीचे जहां हमेशा पानी गिरता हो वहां आप उस गेंद को रख देंगे, आप देखेंगे उसमें क्या हो, अपरदन होता रहेगा, उस पर फिर कुछ परतें हटती रहती हैं, हटती रहती रहेंगी और आप देखेंगे इस समय ऐसा आएगा कि उसमें गहराई हो जाएगी और उनके संधियों के माध्यम से उसमें जल भी प्रवेश होने लगेगा, लेकिन इसमें बहुत टाइम लगेगा और इसका जमाव परतों में नहीं होता है। किसका? आग्नेय शैल का। और ज्वालामुखी उद्भेदन से लावा के निक्षेप के कारण इसका निर्माण होता है और लावा का जमाव एक के बाद एक होता है और जिससे कारण कहीं कहीं पर इसमें परतों की भांति उत्पन्न होती है। यथार्थ में इसमें परतों का अभाव आप लोगों को देखने को मिलता है। ये आप देखिए कि एक बार जैसे मान लीजिए एक बार लावा में आप देख रहे हैं कि लावा का उद्गार हुआ, यानी कि ज्वालामुखी फटा, एक आप देखेंगे एक बार आया यहाँ जम गया, ठीक है, ये चट्टान बन गई। फिर आप देखिए कभी फिर से हुआ, यहाँ आया ऊपर जम गया, ठीक है, तो इसी की जमाव की बात हो रही है। और इसके कारण आप देखिए कई पर्वत बन जाते हैं, ऊंचाइयों पर आप देखते हैं आ जाते हैं। रासायनिक परीक्षणों से स्पष्ट हुआ है कि आप देखेंगे कि ये चट्टानें रवेदार और दानेदार होती हैं। कौन सी? आग्नेय शैलें। और इनके कण समान आकार वाले नहीं होते हैं। इनका निर्माण पृथ्वी के शीतलन प्रक्रिया से हुआ है, ठंडे होने से हुआ है। कालांतर में ताप एवं दाब से इसका रूपांतरण भी हुआ है। अब फिर से आप लोगों से बोल रहा हूं कि उस गेंद का उदाहरण आप लोग फिर से लीजिए। उस गेंद को आप लोग अब फिर से गर्म करिए, आप लोग उस पर आप देखिए फिर से आप दाब लगाइए, दबाइए उसे आप लोग, तो आप देखते हैं कि उसका रूप परिवर्तित हो जाता है, उसका आकार बदल जाएगा। तो उसी को आप लोग रूपांतरित चट्टान कह दीजिए। चलिए आप लोगों के लिए कह देता हूं रूपांतरित बॉल कह दीजिए आप लोग, ठीक है। तो ये आप लोग याद रखिएगा। इसी तरह से ज्वालामुखी से निकला, आप देखते हैं आग्नेय शैल बन रहा है, इस पर आप देखते हैं दाब और दाब काम करेगा, इनका रूप बदल जाएगा और इनका रूप बदलेगा तो आप देखेंगे कि इनसे रूपांतरण होगा और रूपांतरित चट्टानें इस बनेंगी इससे।
और फलस्वरूप जीवा इनमें जीवाश्म नहीं पाए जाते हैं। अब जीवाश्म कहाँ पाए जाएंगे? आपको लगता है कि लावा में कोई जीव रह पाएगा? जल का राख हो जाएगा, क्योंकि इतना गर्म रहता है, आप सभी जानते हैं। तो इसमें जीवाश्म का अभाव रहेगा और रासायनिक अपक्षय की क्रिया इसमें बहुत कम हो, होती है, क्योंकि जल इनमें सरलता और शीघ्रता से प्रवेश नहीं कर पाता है और इसलिए रासायनिक अपक्षय भी बड़ी मुश्किल से होगा, कम होगा अगर होगा तो। अग्नेय, इग्नियस शब्द ग्रीक भाषा के इग्निस से लिया गया है। इसका तात्पर्य है अग्नि। अग्निपिंड से उत्पन्न चट्टानों के रूप में इसकी अभिव्यक्ति होती है। तप्त तरल मैग्मा की शीतलन और ठोसीकरण से इसका निर्माण हुआ है और जिसके कारण अग्नेय कहा जाता है। और भूतल पर सबसे पहले इसी चट्टान का निर्माण हुआ है और इसी कारण इसे प्राथमिक सेल, प्राइमरी rock भी आप लोग कहते हैं। आप लोग समझ नहीं रहे, मुझे लगता है कि rock आप लोग जो देख रहे हैं ना लावा, ये इतना आसान नहीं होता है। अगर आप देखेंगे, हम अगर यहाँ जाकर देखें और इसके चपेट में आ जाएं तो जलकर हम राख हो जाएंगे, इतना गर्म रहता है। तो आप समझ रहे हैं, आगी की तरह रहता है पूरा। आप लोगों ने लोहा को कोई औजार बनाते हैं ना तो उसे गर्म कर लेते हैं, उसे पिघला लेते हैं, तो उसे आप लोगों ने देखा होगा, अगर उसमें हाथ चला जाए तो चलकर काम तमाम हो जाएगा हमारा, हड्डियों का भी मालूम नहीं चलेगा कि कहाँ गई हैं। तो आप लोग समझिएगा इसे, ठीक है। इसी के जमने से आप देखते हैं कि अग्नेय प्राइमरी चट्टानों का निर्माण होता है। उपयुक्त विश्लेषण के आधार पर अग्नेय चट्टानों की निम्नलिखित प्रमुख विशेषताएं, इन विशेषताओं को याद रखिएगा, इनसे भी प्रीलिम्स में क्वेश्चंस पूछ लेता है, ठीक है। और आप लोगों को मुख्य परीक्षा में भी काफी मदद देगा ये। आग्नेय चट्टानें अत्यंत कठोर होती हैं, बिल्कुल कठोर होंगी, क्योंकि आप देख रहे हैं कि जम जा रही हैं, और जम जा रही हैं तो कठोरता उनकी ज्यादा देखने को मिलेगी। इनमें संधियों के सहारे जल बड़ी कठिनाई से प्रवेश कर पाता है, इनमें वैसे तो कर ही नहीं पाएगा, कर पाएगा तो बड़ी मुश्किल से, कटाव होता रहेगा धीरे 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 अपरदन के कारण, ठीक है। आग्नेय चट्टानों में दानेदार एवं रबेदार होती हैं, ये आग्नेय चट्टानों की विशेषताएं हैं। आग्नेय चट्टानें परत रहित होती हैं, इनमें परत नहीं देखने को मिलती हैं। इसमें रासायनिक अपक्षय की क्रिया बहुत कम होती है, क्योंकि आप देखेंगे पानी ही नहीं जा पाएगा तो कहाँ अपक्षय होगा इसका, और होगा भी तो बहुत कम होगा। आग्नेय चट्टानें, चट्टानों में जीवाश्म का अभाव रहेगा, अब जीव कहाँ वहां उसमें रहेंगे, जल के राख हो जाएंगे, ठीक है। आग्नेय चट्टानों में संधियां ऊपरी भाग में अत्यधिक और निचले भाग में बहुत कम होंगी, क्योंकि ऊपर आप देखेंगे कोई काम, कोई बल काम करेगा तो उससे अधिक आपको संधियां देखने को मिलेगी, नीचे अंदर कहाँ देखने को मिलेगी। आग्नेय चट्टानें, चट्टान के निर्माण ज्वालामुखी उद्भेदन से निःशब्द लावा की शीतलन और ठोसीकरण से हुआ है। यानी कि कहने का मतलब है कि लावा फट रहा है और वो आगे जाकर जम जा रहा है, उसी से आग्नेय चट्टानों का निर्माण हो रहा है, ठोस बन जा रही है।
और फिर आप देखेंगे कि आग्नेय चट्टानों का ताप एवं दबाव के कारण रूपांतरण हुआ है। अब आप देखिए जो जम गई है इसी को गर्म करिए आप लोग, फिर उस पर कोई दाब लगा दीजिए, बल लगा दीजिए आप लोग, उसके रूप में परिवर्तित हो जाएगा, उसी को आप लोग रूपांतरण कह देते हैं। ठीक है, तो ये आप लोग याद रखिएगा, इसके लिए ताप और दाब जरूरी रहेगा, तो ये दोनों पॉइंट याद रखिएगा। आग्नेय शैलों का वर्गीकरण अगर आप देखें आग्नेय चट्टानों का, तो उत्पत्ति प्रक्रिया और संगठन तथा गुण में भिन्नता होने के कारण आग्नेय शैलों में भिन्न पाई जाती हैं और इन्हीं के आधार पर इनको निम्नांकित वर्गों में वर्गीकृत किया जाता है। एक देखेंगे रासायनिक संरचना के आधार पर आधारभूत आग्नेय शैल और दूसरी है अम्ल युक्त आग्नेय शैल। कणों के आधार पर ये आप देखेंगे कि बड़े कणों वाली आग्नेय शैल, मध्यम कणों वाली आग्नेय शैल, महीन कणों वाली आग्नेय शैल, बड़े कड़े बहुत बड़े कणों वाले अथवा पैगमेटिक और बड़े कणों वाले अथवा फेनेरेटिक, सूक्ष्म कणों वाली अथवा एफेनेटिक और बिना कण वालों वाली अथवा ग्लासी और मिश्रित कणों वाली अथवा पॉरफाइरेटिक। ये आप देखिए कणों के आधार पर इनका वर्गीकरण किया गया है आग्नेय शैलों का, तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा इनमें। और इसमें आप देखेंगे उत्पत्ति प्रक्रिया के आधार पर बाह्य आग्नेय शैल, इसमें शांत, इसमें आप देखेंगे शांत प्रकार की, विस्फोटक प्रकार की, आंतरिक आग्नेय शैल, मध्यवर्ती आग्नेय शैल और पातालीय आग्नेय शैल के रूप में इन्हें बांटा गया है। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अब हम लोग चलते हैं उत्पत्ति की प्रक्रिया के आधार पर हम लोग सबसे पहले बात करते हैं। तो ज्वालामुखी उद्गार से निस्सक्त लावा से आग्नेय शैल का निर्माण होता है और मैग्मा का जमाव कभी धरातल पर तो कभी धरातल के नीचे होता है। आपको बताया ना कि देखिए यहाँ लावा आप देख रहे हैं कि इससे मैग्मा निकल रहा है और आप देख रहे हैं कि यहाँ जम जा रहा है। अंदर आप देखिए अगर उसे जगह मिल जा रही है तो वो जम जाएगा, तो उसी की बात हो रही है। ऊपर आकर आप देखते हैं कि यहाँ निकल कर जमेगा, तो ये ऊपरी बात हो रही है। ठीक है, और इस तरह से आप देखेंगे कि धरातल के नीचे भी और निक्षिप्त लावा की शीतल होकर यानी कि ठंडा होकर आग्नेय शैल के रूप में परिवर्तित हो जाता है और इसका निर्माण ज्वालामुखी की सक्रियता पर निर्भर करता है। यदि ज्वालामुखी उद्भेदन की गति तीव्र है तो धरातल पर तथा गति मंद है तो धरातल के नीचे आग्नेय शैल का निर्माण होता है। और धरा जमाव प्रक्रिया के आधार पर इसे निम्नांकित दो प्रकारों में वर्गी विभाजित किया जाता है। एक आप देखेंगे कि बाह्य निर्मित आग्नेय शैल और एक आप देखेंगे अंतः निर्मित आग्नेय शैल। अगर हम लोग आंतरिक आग्नेय शैल की बात करें तो जब ज्वालामुखी की उद्गार मंद गति से होता है, धीमी गति से होता है, तब मैग्मा यानी कि लावा धरातल पर ना पहुंचकर धरातल के नीचे भीतर होकर ठोस रूप में धारण कर लेता है। यह प्रक्रिया कभी धरातल के निकट तो कभी काफी गहराई में होता है। और देखिए मान लीजिए कि आप देखिए ए ज्वालामुखी है, ठीक है, आप देखिए धीमी इसमें आप देखें मंद एक यानी कि उद्गार हो रहा है, तो आप देख रहे हैं कि इसमें जहां जगह मिलेगी धीरा है इसलिए वहीं जमा जमा हो जाएगा, और जब तीव्र रहेगा तो ऊपर आकर बाहर निकलेगा तो बाहर आप देखते हैं जमा होगा।
पाता, पातालीय अग्नेय शैल की बात करें तो कभी-कभी ज्वालामुखी का उद्गार इतने मंद गति से होता है, धीमी गति से होता है कि जमाव भूतल से काफी गहराई में हो जाता है और लावा का उद्गार बाहर नहीं आ पाता है। और पृथ्वी के अंतराल में लावा शीतल और ठोस रूप धारण कर लेता है, इसे पातालीय अग्नेय शैल की संज्ञा दी गई है। और इस अग्नेय शैल का निर्माण अत्यंत मंद गति से होता है और पृथ्वी के आंतरिक भाग में तापमान अधिक रहता है और फलस्वरूप लावा का शीतलन धीमी गति से होता है। अब आप देखिए ताप ज्यादा रहेगा तो जमाव भी होगा वहां, तो बड़े धीमी धीमी गति से जमेंगी वो चट्टानें। और पातालीय अग्नेय शैल में रवों की मात्रा अधिक होती है और ग्रेनाइट शैल इसका प्रमुख दृष्टांत है। और इसका निर्माण अंदर इतनी गहराई में होता है कि अपरदन के बाद भी ये शैल दिखाई नहीं पड़ती हैं। अब पृथ्वी के अंदर होगा तो हमें कहां से दिखाई देंगी, ठीक है। दूसरा आप देखेंगे मध्यवर्ती, मध्यवर्ती अग्नेय शैल, जब ज्वालामुखी की गति अपेक्षाकृत कुछ तीव्र रहती है, कुछ तेज है, तो इसमें निशक्त, निसत, निसरत लावा का जमाव मध्य में स्थित दरारों, छिद्रों और नलियों में होता है और शीतलन की प्रक्रिया से धीरे-धीरे शीतल होकर, ठंडे होकर ये चट्टानों का रूप धारण कर लेते हैं और इसे आप लोग मध्यवर्ती अग्नेय शैल की संज्ञा दी जाती है। और इसका निर्माण विभिन्न रूपों में होता है, बैथोलिथ, लेकोलिथ, फैकोलिथ, लोपोलिथ, सिल, डाइक आदि प्रमुख रूपों में मध्यवर्ती अग्नेय शैल पाई जाती हैं। एक बार और देख लीजिए इन्हें, आप देखिए ये निकल रहा है, अगर आप देखिए बिल्कुल धीमा है तो आप देखिए मंद है तो यही जमा हो जाएगा इसका। और अगर आप देखिए तेज है अगर, तो यहाँ आप देखेंगे थोड़ा और तेज है तो यहाँ जाकर आप देखेंगे तरह तरह की जो जगह मिलेगी यहाँ, वहाँ इसमें जम जाएगा और जमा होकर एक आकृति का रूप ले लेगा, ठीक है। और और तेज होगा तो ये आप देखेंगे बिल्कुल ऊपर से निकल जाएगा और बाहर आकर जम जाएगा। तो इन्हीं की बात हो रही है। और इसमें आप देखेंगे कि बाह्य अग्नेय शैल, इसमें ज्वालामुखी की क्रिया जब तीव्र होती है, बड़ा तेजी से आता है, तब मैग्मा का जमाव धरातल पर होता है। जब ये आप देखिए बाहर आएगा धरती पर तो वहां भी तो जमा होगा। और ये ठंडा शीतलन के कारण तप्त एवं तरल मैग्मा ठोस रूप धारण कर लेता है और शीघ्र ही ठोस होने के कारण इसमें रवों की मात्रा बहुत कम होती है अथवा होती ही नहीं है। और बेसाल्ट इसका प्रमुख दृष्टांत है। ज्वालामुखी की तीव्रता के आधार पर इसको निम्नलिखित दो वर्गों में बांटा गया है जो बाहर आएगा। और इसमें विस्फोटक उद्गार से निर्मित अग्नेय शैल, कभी-कभी ज्वालामुखी उद्गार की क्रिया बहुत तेजी से होती है और तप्त मैग्मा काफी ऊंचाई तक पहुंच जाता है। आप लोग हॉलीवुड की मूवियां देखिए, उसमें आप लोगों को देखने को मिलेगा। भारत की मूवियों को मत देखिए, मालूम चला कोई ज्वालामुखी फट रहा है, कोई हीरो निकल जा रहा है वहां से। तो भारत की जो हिंदी मूवी है इन्हें मत देखिएगा, उन्हें देखेंगे तो आप लोग ज्वालामुखी को बहुत बेहतर देख पाएंगे। भूतल पर जमाव के फलस्वरूप इसका निर्माण होता है और इसमें कणों की मात्रा और आकार में भिन्नता होती है। जब इनका आकार बड़ा होता है तब इसे बम कहा जाता है।
और इसी प्रकार जब बारीक कणों का जमाव होता है तब इसे टफ की संज्ञा दी जाती है। जब छोटे और तथा बड़े कण एक साथ निक्षिप्त होते हैं तब उसे ब्रेसिया कहा जाता है। और इसी प्रकार बम से अपेक्षा के छोटे टुकड़ों को लेपली और तथा बारीक कणों को ज्वालामुखी धूल की संज्ञा प्रदान की जाती है। फिर आप देखेंगे कि शांत उद्गार से निर्मित आग्नेय शैल, जब ज्वालामुखी का उद्गार मंद गति से होता है तथा भूतल पर लावा का प्रवाह बड़े क्षेत्र में हो जाता है और शीतलन तथा ठोसीकरण से इस प्रकार की चट्टान का निर्माण होता है और एक क्षेत्र में लावा का जमाव कई बार होता है और जिस कारण से इसमें परतों की भांति होने लगती है और इस प्रकार की चट्टानों में परतों का सीमांकन करना संभव होता है। यह एक ही पदार्थ द्वारा निर्मित चट्टान होती है। अब आप देखिए एक बार निकल रहा है, इसके ऊपर जमा होता जा रहा है, तो उसी की बात हो रही है, उसी चट्टान की बात हो रही है। एक बार लावा निकला, ये ठंडा हुआ, दूसरी बार निकला, ये ठंडा हुआ, तीसरी बार निकला, ये भी ठंडा हुआ, तो ये आप देख रहे हैं कि चट्टान की ऊंचाई बढ़ती जा रही है, जमा होता जा रहा है। फिर आप देखेंगे रासायनिक संरचना के आधार पर चट्टानों की अगर हम लोग बात करें तो आग्नेय शैल में कणों के आकार में भिन्नता होती है, परंतु सभी में सिलिका की मात्रा अवश्य होती है और इसकी मात्रा किसी में कम तो किसी में आपको अधिक देखने को मिलेगी। और सिलिका की मात्रा की भिन्नता के आधार पर आग्नेय शैल को निम्नांकित प्रकारों में विभाजित किया जाता है। आग्नेय शैल को आप लोग रासायनिक संरचना के आधार पर देख रहे हैं। अब इसमें आप देखेंगे अम्ल अथवा एसिड प्रधान आग्नेय शैल। एसिड आग्नेय शैल अधिक कठोर होती है और इसका अपरदन देर में होता है, और जो कठोर होगी उसका अपरदन इतने नॉर्मल तरीके से तो नहीं होगा ना। इसमें सिलिका की मात्रा 60 से 85 परसेंट देखने को मिलेगी। इसमें क्वार्ट्ज और श्वेत अथवा पीत रंग के फेल्सपार खनिज भी आप लोगों को देखने को मिलेंगे। इसमें मैग्नीशियम की मात्रा बहुत कम देखने को मिलेगी। सिलिका का औसत घनत्व दो दशमलव पचहत्तर से दो दशमलव अस्सी तक होता है और ग्रेनाइट प्रकार की चट्टानें अम्ल प्रधान आग्नेय चट्टानें होती हैं, तो ये भी याद रखिएगा। ग्रेनाइट प्रकार की चट्टानें अम्ल प्रधान आग्नेय चट्टानें होती हैं। ये हो सकता है कि प्रीलिम्स में वन लाइनर भी मैं ही पूछ ले आप लोगों से, तो एक एक पॉइंट को बड़े ध्यान से पढ़ना है और याद रखना है। फिर आप देखेंगे बे, बेसिक आग्नेय शैल, बेसिक अथवा आधारभूत आग्नेय शैल में अम्ल प्रधान आग्नेय शैल की अपेक्षा सिलिका यहाँ कम मात्रा में देखने को मिलेगी और इसका औसत घनत्व आप देखेंगे दो दशमलव अस्सी से तीन तक होता है और इसके कण अत्यंत बारीक होते हैं, पर इसका अपरदन अपरदन की क्रिया शीघ्र प्रभाव डालती है और नरम रहेगी तो आप सभी जानते हैं। बेसिक आग्नेय शैल में फेरोमैग्नीशियम की प्रधानता, फेल्सपार की गौणता होती है और इसमें लोहा की मात्रा अधिक होती है, जिस कारण इसका रंग गहरा लाल देखने को मिलता है। लोहा लाल होता है ना, तो उसी की बात हो रही है।
मध्यवर्ती अग्नि सेल, इस अग्नि सेल में सिलिका की मात्रा अम्ल प्रधान अग्नि सेल और बेसिक अग्नि सेल के मध्य होती है, बीच में, ना ज्यादा ना कम। और इसका घनत्व दो दशमलव सत्ताईस से दो दशमलव अस्सी तक होता है। और डायरो, डायोराइट और एंडेसाइट इस प्रकार की चट्टानों का प्रमुख दृष्टांत है। और अल्ट्राबेसिक अग्नि सेल, अल्ट्राबेसिक अग्नि सेलों, सेल में सिलिका की मात्रा कम होती है और इसमें सिलिका की मात्रा लगभग 45% होती है। परिडोटाइट इसकी प्रमुख चट्टान है, ठीक है। अब आप देखिए कि अग्नेय सेल का कणों के संगठन के आधार पर भी वर्गीकरण किया गया है। तो ज्वालामुखी के उद्गार की गति, जमाव की प्रक्रिया और स्थान के आधार पर अग्नेय चट्टानों के कणों के आकार में भिन्नता उत्पन्न होती है। और ज्वालामुखी उद्गार की गति मंद होने पर लावा का निक्षेप भूपटल के नीचे होता है और इसका तापमान अधिक होता है, जिस कारण से यह देर में ठंडी होती है और फलस्वरूप बड़े-बड़े कणों वाली अग्नेय सेल का निर्माण होता है। ये नॉर्मल सी बात है कि आप देखिए कोई गर्म चीज है, अगर आप देखिए कि वहाँ ज़्यादा ठंड होगी तो बड़े जल्दी से जमेगी और कम ठंड होगी तो धीरे धीरे जमेगी। और ज्वालामुखी उद्गार की तीव्रता के कारण भूतल पर बड़े पैमाने पर लावा का निक्षेप होता है, यह शीघ्र ठंडा हो जाता है और फलस्वरूप महीन कणों वाली चट्टानों का निर्माण होता है इससे। और जब ज्वालामुखी का उद्गार तीव्र और मंद उद्गार के मध्य होता है और जब मध्यम कणों वाली अग्नेय शैल का निर्माण होता है, इसमें पैगमेटिटिक, फेनेरेटिक, एपेनेटिक, ग्लासी, पो, पोरफाइरेटिक आदि प्रमुख आप लोगों को देखने को मिलेंगे। कभी-कभी अग्नेय चट्टानों के कणों का आकार इतना बड़ा होता है कि इस उसको बिना यंत्र की सहायता से देखा जा सकता है और तब इन्हें बड़े कणों वाली अग्नेय शैल की संज्ञा दे देते हैं। और पैगमेटिटिक की श्रेणी में आने वाली चट्टानों में कणों का आकार बहुत बड़ा होता है। एफेनेटिक की श्रेणी में आने वाली चट्टानों का कण इतना सूक्ष्म होता है कि इसको बिना यंत्र की सहायता से नहीं देखा जा सकता है। और गिलासी प्रकार की चट्टानों के कणों का प्रायः अभाव होता है। और जब स्थूल और सूक्ष्म कणों वाली सेलों का जमाव एक ही स्थान और काल में होता है तब इस इनको आप लोग पोरफायरिटिक सेल की संज्ञा प्रदान की जाती है। दो महत्वपूर्ण अग्नेय सेलों का वर्णन किया जा रहा है इसमें। इसमें आप देखिए ग्रेनाइट, ग्रेनाइट अग्नेय सेल। ग्रेनाइट चट्टान का निर्माण भूतल से काफी गहराई में होता है और इसमें कणों की संख्या अधिक देखने को मिलेगी और अंततः भाग में जमाव एवं ठंडा होने की प्रक्रिया मंद गति से होती है। अब आप देखिए गहराई में पृथ्वी के अंदर ही होगी, वहां गर्मी होगी, गर्मी होगी तो धीरे धीरे ही जमाव होगा और इससे कणों का विकास संभव होता है। और इसका निर्माण मुख्य रूप से क्वार्ट्ज और आर्थोक्लास नामक नामक खनिजों के मिश्रण से होता है और इसमें फेल्सपार, अभ्रक, अल्वाइट, बायोटाइट, हार्डब्लैक, बास्कोबाइट आदि खनिज आप लोगों को देखने को मिलेंगे। ग्रेनाइट चट्टानों के रंगों में भी भिन्नता पाई जाती है। इनका रंग गहरा, भूरा, काला, लाल, पीला होता है। इनकी उत्पत्ति संबंधी विचारों में विद्वान एकमत भी नहीं है। अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग इसकी बात की है। कुछ विद्वानों की बात माने तो जब वर्षा के समय ग्रेनाइट पदार्थ पर्याप्त मात्रा में एकत्रित हो जाता है तब ये ठोस होकर ग्रेनाइट ग्रेनाइट का रूप धारण कर लेते हैं। बेर्नर ने स्पष्ट किया है कि समुद्र में वर्षा द्वारा जमाव के कारण ग्रेनाइट का जन्म होता है। यह विचार मात्र व्यक्तिगत और काल्पनिक है। हटन के अनुसार ये परिभाषाएं याद रखिएगा, इन वैज्ञानिकों के नाम भी याद रख लेना। अगर आप लोग कहीं परिभाषा लिख रहे हैं तो इनके अनुसार इनके अनुसार ऐसे लिख सकते हैं, तो वहाँ आपका आंसर राइटिंग में आपका वजन बढ़ेगा कि आपको नाम याद है, किसने क्या कहा है। और हटन के अनुसार ग्रेनाइट चट्टान प्राचीन नहीं है क्योंकि यह कहीं कहीं पर अन्य पुरानी चट्टानों के मध्य पाई जाती हैं और अधिकांश विद्वान इसकी उत्पत्ति ज्वालामुखी उद्गार के फलस्वरूप ही मानते हैं। एक आप देखते हैं कि बेसाल्ट बेसाल्ट की उत्पत्ति ज्वालामुखी उद्गार द्वारा होती है और जब तप्त मैग्मा का जमाव भूतल पर होता है तब इसमें शीतलन की प्रक्रिया प्रारंभ हो जाती है और मैग्मा शीघ्र ही शीतल हो जाता है, यानी कि ठंडा हो जाता है और इसके फलस्वरूप बेसाल्ट का निर्माण होता है और बेसाल्ट में रवे नहीं पाए जाते हैं और जहां कहीं पर यह देर से ठंडी होती है वहां पर रवेदार बेसाल्ट का निर्माण देखने को मिलता है। एकड़ बहुत ही सूक्ष्म होते हैं, इनको यंत्र की सहायता से देखा जा सकता है और वेर्नर ने इसका निर्माण स्थल आध समुद्र माना है। और ज्वालामुखी उद्गार बेसाल्ट के कणों को प्रभावित करता है और ज्वालामुखी उद्गार की राशि यदि विशाल होती है तो इसका शीतलन देर से होता है और फलस्वरूप बड़े बड़े कणों का निर्माण होता है। इसके विपरीत जब ज्वालामुखी का उद्गार बहुत कम मात्रा में होता है तो इसका शीतलन शीघ्र हो जाता है और फलस्वरूप सूक्ष्म कणों का निर्माण होता है और इसमें सिलिका की मात्रा पैंसठ प्रतिशत आपको देखने को मिलेगी और मैग्मा के शीतलन के समय इसमें विस्तृत दरारें पड़ जाती हैं और बाद में अपक्षय क्रिया के लिए आवश्यक परिस्थितियां उपलब्ध करते हैं। अब आप देखिए दरारें रहेंगी तो उसमें आसानी से पानी जा पाएगा, अन्य कारक काम कर पाएंगे, उसका अपक्षय संभव हो जाएगा। अब देखिए परतदार अवसादी शैल के बारे में बात कर लेते हैं। अभी तक जो हम लोगों ने पढ़ा है ना, ये आग्नेय शैलों के बारे में, आग्नेय चट्टानों के बारे में पढ़ा है। यानी कि सीधा सा कहने का मतलब ये है कि जो लावा निकल रहा है ना, इसका जो जमाव हो जा रहा है ना, इनको, इनके बारे में अभी तक हम लोगों ने पढ़ा है आग्नेय शैल के बारे में। अब हमें पढ़ना है अवसादी परतदार शैलों के बारे में, ठीक है। तो अवसादी शैल का तात्पर्य अवसाद के जमाव से निर्मित चट्टान से होता है और अपक्षय अपरदन प्रक्रमों द्वारा शैलों से टूटने फूटने से प्राप्त मल, मलबा एक स्थान से दूसरे स्थान पर जमा किया जाता है और कालांतर तक निरंतर मलबा के निक्षेप होने और मिश्रित पदार्थों के धंसने, व्यवस्थित होने आदि से परतदार शैल का निर्माण होता है।
और मैंने आप लोगों को दिल्ली के कचरे का उदाहरण इसलिए दिया है कि आप देख रहे हैं कि मान लीजिए सबका घर को मान लीजिए अग्नेय चट्टान, आप लोग देखिए आपके आप सब अपने घर को मान लीजिए अग्नेय चट्टान, आपके घर से आप देख रहे हैं कि अवसाद निकल रहा है, उसमें आप देख रहे हैं कि कचरा है, कर कोई भी आप देखिए, कोई आप देखिए चूहा मर गया, कोई आप देख रहे हैं कि बिल्ली मर गई, आप लोग जा रहे हैं और फेंक के आ रहे हैं। और इसी तरह से आप देखिए दिल्ली भी कर रहा है, पूरा दिल्ली, और एक तरह से आप देखिए उस पर जमाव परत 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 बनते बनते अवसाद डलते डलते एक पहाड़ बन गया, एक चट्टान बन गई। तो उसी चट्टान की आप लोग बात कर रहे हैं, ठीक है। और इसमें आप देखेंगे बारसेस्टर ने अपनी पुस्तक a text book of geomorphology में स्पष्ट किया है कि अवसादी शैल, जैसा कि अवसाद शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है, प्राचीन चट्टानों के टुकड़ों अथवा खनिजों के जो किसी न किसी रूप में संगठित होते हैं तथा जमाव द्वारा परत का निर्माण करते हैं। अवसाद का जमाव परतों में होता है और जिस कारण से इसे परतदार शैल की संज्ञा प्रदान की जाती है। अब आप देखिए, फिर से आपको बता देता हूं, इस पर अग्नि शैल पर कई बिल बल काम करें, अपक्षय हो रहा है इनका, अपरदन हो रहा है और कटाव होकर आप देखिए एक जगह ये अपक्षय अपरदन के द्वारा अवसाद जो है वो जाकर जम जा रहा है। इसी को आप लोग परतदार, या आप देखिए यहाँ से एक पर अवसाद निकलेगा, यहाँ जमा हो जाएगा, फिर दूसरा, इस तरह से आप देखेंगे अवसाद या परतदार चट्टान, इसी को आप लोग कह देते हैं, ठीक है। तो समझने की कोशिश करेंगे तो सब कुछ समझ में आएगा आपको। और इसे आप देखेंगे कि आपका प्राचीन चट्टानों के टुकड़ों और खनिजों के जो किसी न किसी रूप में संगठित होते हैं, जमा द्वारा परत का निर्माण होता है, अवसाद का जमा परतों में होता है, और जिस कारण इसे आप लोग परतदार सेल की संज्ञा दे देते हैं, अवसादी सेल कह देते हैं। परतदार चट्टानों की रचना निश्चित क्रम में होती है और सबसे पहले स्थूल आकार वाले कणों का जमाव, तत्पश्चात छोटे कणों का जमाव और अंत में बारीक कणों का जमाव आप लोगों को देखने को मिलेगा। अपरदन क्रम की क्रम की क्षमता पर कणों का आकार एवं भार निर्भर होता है। उदाहरण के लिए पर्वतपाद क्षेत्रों में जलोढ़ पंखों का निर्माण होता है। इनमें पहले बड़े बड़े पत्थरों के टुकड़ों का जमाव होता है। इसके बाद आप देखेंगे मैदानों की ओर कणों का आकार सूक्ष्म, अति सूक्ष्म आदि प्रकार का होता है और जमाव की वृद्धि के साथ भार में वृद्धि होती है। फलस्वरूप चट्टानें संगठित हो जाती हैं। क्या हो जाती हैं? संगठित हो जाती हैं। और इनमें आप देखेंगे कि सेडिमेंट्री, सेडिमेंट्री शब्द की व्युत्पत्ति ग्रीक भाषा में सेडिमेंटम शब्द से हुई है, जिसका मतलब होता है नीचे बैठना। और इस प्रकार अवसादी सेल तल छटों के नीचे जमने और संगठित होने से निर्मित होती हैं। परतों में निर्माण होने के कारण इसे परतदार सेल भी आप लोग कहते हैं। अब आप देखिए एक पर एक रखते जा रहे हैं आप लोग, तो इसे परतदारी चट्टान तो कहेंगे, ठीक है।
और अवसादी शैलों की विशेषताओं की अगर बात करें हम लोग परत, परतदार शैलों की चट्टानों की, इनकी विशेषताएं भी आप लोगों को याद रखना है। अवसादी शैलों का निर्माण निरंतर वनस्पतियों और जीवों पर अवसाद अथवा तलछटों के जमाव से होता है। यहाँ ये पॉइंट आपको याद रखना है कि आप देखिए इसमें वनस्पतियां देखने को मिलेंगी, जैव देखने को मिलेंगे, आप देखिए जीव जंतु देखने को मिलेंगे और इनमें वनस्पतियों तथा जीवों के अवशेष पाए जाते हैं और अवशेषों के आधार पर इनका निर्माण काल ज्ञात किया जा सकता है और इसी के आधार पर चट्टानें, चट्टान भूगर्भिक इतिहास की पुस्तकें और जीवाश्म उसके पृष्ठ संकल्पना का प्रतिपादन किया जाता है। जीवाश्म के जरिए आप लोग तिथि भी तो ज्ञात करते हैं ना, इतिहास में आप लोग पढ़ते होंगे तो उन्हीं की बात हो रही है। अवसाद चट्टानों का जमाव विशाल भूभाग पर होता है और इनका भूपटल के निर्माण में कोई योगदान नहीं होता है। अवसादी चट्टानों का निर्माण परतों में होता है, फलस्वरूप इसे परतदार सेल की संज्ञा भी प्रदान की जाती है। अवसादी सेल संगठित और असंगठित दोनों प्रकार की आप देखेंगे कि दोनों प्रकार की होती है। इसमें पाए जाने वाले खनिज संगठन को संगठन को प्रभावित भी करते हैं और अवसादी सेलों में क्षैतिज संचलन के दबाव में मोड़ें पड़ जाती हैं। फलस्वरूप अनेक अभिनतियों और अपनतियों का निर्माण होता है। ये मोड़ें कभी-कभी इतनी तीव्र होती हैं कि एक दूसरे पर लग जाती हैं अथवा टूट कर भी पृथक हो जाती हैं। ये मुलायम रहती हैं अवसादी चट्टानें अग्नि चट्टानी की तुलना में। अवसादी सेलों में जोड़ों का विकास होता है। अवसादी सेलों में परतों का जमाव समानांतर और क्षैतिज अवस्थाओं में होता है। अवसादी सेलों में जलोढ़ की मात्रा अधिक होती है, फलस्वरूप बाढ़ के समय इसमें दरारें पड़ जाती हैं। अवसादी सेलें भेद, प्रवेश, कठोर, मुलायम आदि प्रकार की होती हैं। चीका मिट्टी और पंख मुलायम, बलुआ पत्थर कठोर, चूना पत्थर प्रवेश प्रवेश चट्टानें होती हैं इसमें। और अवसादी सेलों का अपरदन शीघ्र होता है। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अवसादी चट्टानों से ही आप देखते हैं कि आपका चूना हो, पत्थर हो, कई जगह सीमेंट ही इससे ही बनता है। और आप देखते हैं कि तेल हो, जो आप लोग देखते हैं जीवाश्म के जरिए तेल बनता है, खनिज तेल, और फिर या तो कोयला आप लोग देखिए, इन्हीं में आप लोगों को इस तरह की चट्टानों में देखने को मिलता है। अवसादी सेलों का वर्गीकरण अगर हम लोग देखें तो अवसादी सेलों के निर्माण में भाग लेने वाले तलछट, कार्बन, कार्बनिक एवं रासायनिक तत्व, निर्माणक साधन आदि के आधार पर इसको निम्नांकित मुख्य गौण और उपभागों में विभाजित किया जाता है। ये परतदार चट्टान है ना, अवसादी चट्टान है ना, इसके अंदर अब आप देखिए इसे बांटा जा रहा है। निर्माण में भाग लेने वाले अवसादों के आधार पर यांत्रिक क्रियाओं द्वारा निर्मित चट्टान, और इसमें आप देखें बलुका पत्थर, लोएल, सेल, चीका, कांग्लोमरेट, और दूसरा आप देखें कार्मिक तत्वों द्वारा निर्मित इसमें चूना पत्थर, पीट कोयला, कोयला और रासायनिक तत्वों से निर्मित सेल, इसमें नमक की सेल, सेल खरी, खरिया आप लोगों को देखने को मिलती है। एक खरिया आप लोग देखते हैं ना, घरों में उपयोग होती है पुताई पुताई में। और आप देखिए चूना पत्थर, चूना भी घरों में उपयोग होता है, इन्हीं चट्टानों से निकलता है। निर्माण में भाग लेने वाले साधनों के आधार पर वायु निर्मित सेल, हिमानी निर्मित सेल, जल निर्मित सेल। अब आप देखिए इनके नामों से ही मालूम चल रहा है कि वायु के द्वारा जो निर्मित सेल है उसे वायु निर्मित सेल कह दे रहे हैं, हिमानी के द्वारा जो निर्मित सेल है, जो जल के द्वारा निर्मित सेल है उसे जल निर्मित सेल कह दे रहे हैं। और इसमें आप देखेंगे रचना सामग्री के आधार पर परतदार चट्टानों में कई प्रकार के पदार्थों का योगदान होता है। अपक्षय की क्रिया, विघटन और वियोजन से चट्टानी अवसाद, घुलनशील पदार्थ, कार्बनिक पदार्थ आदि द्वारा अवसादी शैलों का निर्माण होता है। इनकी मात्रा स्थान तथा काल सापेक्ष होती है। फलस्वरूप किसी चट्टान में किसी एक प्रकार एक की प्रधानता होती है तथा अन्य गौण रूप में विद्यमान होता है। अवसादी शैलों में भिन्नता परिलक्षित होती है। निम्न के तीन प्रमुख प्रकारों प्रकारों में अवसादी शैलों का विभाजन किया जाता है। इसमें आप देखेंगे चट्टान चूर्णों अथवा यांत्रिक क्रियाओं से निर्मित अवसादी शैल। इसमें आप देखेंगे अपक्षय की क्रिया से चट्टानों में विघटन होता है और चट्टानें टूट जाती हैं, जिसमें बड़े बड़े चट्टानों के टुकड़े तथा चूर्ण प्राप्त होता है। परिवहन अथवा अपरदन के कारक नदी, पवन, हिमानी, परिहिमानी, समुद्री लहरें आदि इसका परिवहन करती हैं, यानी कि एक जगह से दूसरी जगह ले जाती हैं। अनुकूल परिस्थितियों में इनका निक्षेप यानी कि वहां जाकर इन्हें छोड़ देती हैं। और तलछटों का जमाव झील अथवा समुद्र में होता है और निक्षिप्त पदार्थ संगठित होकर परतदार शैल का रूप धारण कर लेते हैं। और बलुआ पत्थर, कांग्लोमरेट और चीका, सेल, लोएस आदि इस प्रकार की निर्मित प्रमुख चट्टानें देखने को मिलेगा। लोएस का मैदान आप लोग पढ़ते होंगे, इसी तरह से आप देखते हैं कि इसका निर्माण हुआ है। बलुआ पत्थर की चट्टानों के बलुआ पत्थर की चट्टानों के कणों में भिन्न हो में भिन्न होती है और कणों का आकार अपरदन प्रक्रम की शक्ति पर निर्भर होता है। यदि अपरदन प्रक्रम की शक्ति तीव्र रहती है तो कणों का आकार अत्यंत छोटा और यदि अपरदन शक्ति मंद रहती है तो बहुत बड़ा होता है और इनके कणों का व्यास भी भिन्न भिन्न होता है। बहुत बड़े कणों का व्यास एक मिलीमीटर, बड़े कणों का एक एक दुहाई एक दूसरा मिलीमीटर और मध्यम कणों का एक चौथाई मिलीमीटर, बारीक कणों का एक आठवां हिस्सा मिलीमीटर और बहुत बारीक कणों का आप देखेंगे एक सोलहवां भाग मिलीमीटर होता है। और बलुआ पत्थरों का कभी कभी संगठन होता है तथा कभी नहीं होता है। यदि इनका संगठन नहीं होता है तो चट्टानें दरक जाती हैं, जिसमें जल रिसकर अधोगामी होता है और पातालीय कुएं के निर्माण में इस चट्टानों का विशेष महत्व भी होता है। अवसादी स्थलों के निर्माण के समय बीच बीच में विस्तृत आकार वाले कणों का जमाव भी होता है। इनका व्यास आप देखेंगे चार मिलीमीटर से दो सौ छप्पन चार मिलीमीटर से आप देखेंगे दो सौ छप्पन मिलीमीटर तक होता है और इनका संगठन सिलिका अथवा तथा क्वार्ट्ज खनिजों के द्वारा होता है। जब इनका संयोजन सिलिका द्वारा होता है तो तब कठोर कांग्लोमरेट का निर्माण होता है और अपक्षय से प्राप्त पदार्थों को अपरदन कारकों द्वारा इतना बारीक कर दिया जाता है कि इनका व्यास एक बत्तीसवां हिस्सा और एक आठ हजार एक सौ बानवे मिली मीटर तक का हो जाता है और इसे आंख से देख पाना बड़ा मुश्किल होता होगा। कणों के आधार पर सिल्ट और चीका का विभाजन हो जाता है। जब कणों का व्यास एक बत्तीस से लेकर एक दो सौ छप्पनवा हिस्सा मिलीमीटर रहता है, यानी कि आप देखें कि एक हिस्से में से दो सौ छप्पनवा हिस्सा, तब इसे सिल्ट चट्टान की संज्ञा दी जाती है। और इसी प्रकार जब कणों का व्यास एक छप्पनवें हिस्से से एक छप एक हिस्से में से आठ हजार एक सौ बानवेवा हिस्सा किलोमीटर मिलीमीटर होता है, तब उसे चीका चट्टान कहा जाता है। और इस प्रकार निर्मित अवसादी चट्टानों में अपरदन क्रिया शून्य होती है, क्योंकि ये टे चे चट्टान घुलनशील नहीं होती हैं और निर्माण में प्रयुक्त पदार्थों की भिन्नता के कारण कभी-कभी ये पतली परतों में उधड़ना प्रारंभ करती हैं और फलस्वरूप अपरदन क्रिया सरलता से शुरू हो जाती है। और आर्थिक दृष्टि से ये चट्टानें बहुत ही महत्वपूर्ण है। इन चट्टानों से खनिज तेल प्राप्त होते हैं। आपको जो बताया ना उसी की बात हो रही है, ठीक है। कार्बनिक तत्वों से निर्मित सेल, अवसादी सेल, जैव जंतुओं तथा वनस्पतियों के जमाव के आधार पर कार्बनिक चट्टानों का निर्माण होता है। इसमें निम्नलिखित निम्नांकित तीन प्रमुख प्रकार होते हैं। अब आप देख रहे हैं जीव जंतु जब मरते जा रहे हैं वहीं जमाव हो जा रहा है उनका, वनस्पति भी वहीं दब जा रहे हैं, ठीक है। और चूना प्रधान सेल, चूना प्रधान सेल का निर्माण समुद्र, झील आदि में होता है। जब जल में कैल्शियम कार्बोनेट घोल कर प्रवाहित होता है और इसमें समुद्री जीवों प्रवाल प्रवाल आदि को भोजन प्राप्त होता है। और समुद्र तल के अवतलन अथवा जलवायु परिवर्तन के कारण तापमान बढ़ जा अथवा घट जाता है, तब प्रवाल कीट मर जाते हैं और इनकी खोलों पर अवसाद का निरंतर जमाव होता रहता है। कालांतर में संयोजन की क्रिया होती है और फलस्वरूप चूना प्रधान शैलों का जमाव हो जाता है। और इस प्रकार की चट्टानों में कणों का आकार स्थूल तथा सूक्ष्म दोनों होता है और कैल्शियम कार्बोनेट की उपस्थिति के कारण इनमें घुलनशीलता आ जाती है और फलस्वरूप इनका अपरदन शीघ्र हो जाता है और शुष्क जलवायु प्रदेश में तापमान का प्रभाव इन पर नहीं पड़ता है। चूना पत्थर में जल शीघ्र से प्रवेश करता है और फलस्वरूप आंतरिक भाग में घुलन घुलन क्रिया प्रारंभ हो जाती है। फिर आप देख कार्बन प्रधान अवसादी शैलें, इस प्रकार की चट्टानों का निर्माण वनस्पतियों के ऊपर निरंतर मलबा के निक्षेप से होता है। मलबा निक्षेप यानी कि उसके ऊपर और मलबा जमा होता जा रहा है। बाद में दबाव और कार्बनिकीकरण की क्रिया से कार्बन प्रधान चट्टान निर्मित होती हैं। इसमें परतें पाई जाती हैं। कोयला इसका प्रमुख दृष्टांत है।
यानी कि आप देख रहे हैं कि जो वनस्पति दबती जा रही है, दबती जा रही है, हजारों लाखों साल के बाद एक कोयला में तब्दील हो जाएगी। सिलिका प्रधान झील, सिलिका प्रधान सेल, सिलिका प्रधान सेल या चट्टान का जमाव गैसर के आसपास होता है। इसमें सिलिका की मात्रा अधिक होती है और रेडियोलेरिया, स्पंजीवों, डायटम पौधों आदि के द्वारा इस प्रकार की चट्टानों का निर्माण होता है। इसका रंग श्वेत, भूरा और पीत आदि देखने को मिलेगा। और फिर आप देखेंगे जमाव के साधन या स्थान के आधार पर आपकी जो अवसादी सेल है, परतदार चट्टानों के निर्माण में जल, हवा, समुद्री लहरें, हिमानी, पर, परिहिमानी आदि का योगदान भी है। इनके द्वारा जमाव समुद्र, झील, समुद्र, नदी घाटियों आदि में होता है। इनमें चीका की मात्रा अधिक होती है। जमाव के आधार पर इनको तीन उपवर्गों में बांटा गया है। जलीय अथवा जल निर्मित झील सेल, जलीय सेल का निर्माण झीलों, समुद्रों, नदी घाटियों आदि में होता है। इनको चीका की मात्रा अधिक होती है इनमें, जमाव के आधार पर इनको तीन उपवर्गों में भी बांटा गया है। नदियों, नदियाँ समुद्र में तलछटों का निक्षेप करती हैं, जमाव करती हैं, तब समुद्र जलज शैलों का निर्माण होता है और समुद्र तल के तट के निकट बड़े बड़े पत्थरों के टुकड़े तथा तट से दूर छोटे कणों का जमाव होता है। नदियाँ झील और नदियाँ झील में जमाव करती हैं और इस निक्षेप से निर्मित परतदार शैलों के झील के चट्टान कहा जाता है और झील के सूखने, तली के उत्थान होने और झील के पूर्णता भर जाने आदि से इस प्रकार की चट्टानों का निर्माण होता है। अब आप देखिए नदियाँ बहाकर ला रही हैं जल के द्वारा और एक जगह तो आप देखिए वो जमाव करेंगी ना, उन्हीं का बात हो रही है। कभी कभी तल छटों को अपनी तल हटियों और किनारा पर निक्षेप कर देती हैं और इसमें बनी चट्टानों को नदी के परतदार सेल की संज्ञा दी जाती है। फिर आप देखते हैं कि वायु निर्मित सेल हो गई, यानी कि वायु के द्वारा मरुस्थलीय क्षेत्रों में अपक्षय की क्रिया से विघटन अथवा वियोजन होता है और फलस्वरूप बड़ी मात्रा में चट्टानें पूर्ण पूर्ण प्राप्त हो जाते हैं और जिससे पवन अपने साथ उड़ाकर अन्यंत्र जमा कर देता है। इससे आप लोगों ने देखा होगा कि गांव की तरफ कि जो वायु है, आप देखते होंगे कि धूल उठाता है एक जगह से और बड़ा आप देखते हैं कि एक तरह से बवंडर टाइप का बनकर एक जगह जाकर वो बैठ जाता है, तो वहां से धूल जहां से लिया वहां से ले जाकर वहां जमाव कर देता है। तो उसी की बात हो रही है। उसी तरह से इनका जमाव परतों में होता है, परंतु कभी-कभी इनमें परतें नहीं भी पाई जाती हैं। लोएस इसका प्रमुख दृष्टांत है। नदियां जब इसमें प्रवेश करती हैं तब गहरी गहरी घाटियों का निर्माण करती हैं। चीन, मध्य यूरोप, संयुक्त राज्य अमेरिका आदि में इस प्रकार की चट्टानें पाई जाती हैं, आपको देखने को मिलेंगी। हिम निर्मित सेल, हिमखंड अपने साथ बर्फ के टुकड़े, चट्टानों के टुकड़े और अन्य पदार्थों का परिवहन कर पूर्व निर्मित नदी घाटी के पास तल, तली और मध्यवर्ती भागों में जमा करता है। इससे निरंतर निक्षेप से हिम निर्मित अवसादी सेलों का निर्माण होता है। इसका निक्षेप पार्श्ववर्ती हिमोढ़ और मध्यवर्ती हिमोढ़, तलस्थ हिमोढ़, अंतिम हिमोढ़ आदि के रूप में आप लोगों को देखने को मिलेगा।
तो ये परतदार अवसादी चट्टान की कहानी खत्म हुई, यानी कि इस चट्टान की कहानी भी खत्म हो गई, अवसादी, ठीक है, परतदार। अब बचती है कायांतरित यानी कि रूपांतरित चट्टान। ये आप देखेंगे कि आग्नेय शैल से भी इसका निर्माण होता है और आप देखेंगे कि और जो परतदार अवसादी शैल है उससे भी इसका निर्माण होता है। रूपांतरित चट्टान अत्यंत महत्वपूर्ण होती है और यह अंत शैलों के रूपांतरण से निर्मित होती है, यानी कि रूप बदल जा रहा है, उस पर ताप और दाब काम करता है तो रूप बदल जाता है। और मेटामॉर्फिक शब्द की व्युत्पत्ति आप देखिए मेटामॉर्फोस शब्द से हुई है, जिसका तात्पर्य होता है रूप परिवर्तन। अब आप लोग लोहे को तो देखते रहते हैं ना, इसी तरह से तो आप देखते हैं लोहे में गर्म करके आप लोग उस पर दाब लगाकर आकार देते हैं। अर्थात आग्नेय चट्टानों के रूप में परिवर्तन से रूपांतरित चट्टान का निर्माण होता है। इसके निर्माण में रूपांतरण क्रिया मुख्य है। चट्टान के रूप में परिवर्तित परिवर्तन से रूपांतरित चट्टान, चट्टानों के रूप में परिवर्तन से रूपांतरित चट्टानों का निर्माण होता है। वास्तव में आग्नेय और अवसादी शैलें शैल का जब रूपांतरण यानी कि रूप बदलता है तब इस शैल का निर्माण होता है, परंतु जब कभी रूपांतरित शैल का रूपांतरण होता है तब पुनः रूपांतरित शैल का निर्माण होता है। यानी कि जो रूपांतरित चट्टान है, शैल है, उसी में आप देखिए पुनः उसका ही रूपांतरण हो रहा है, तब उसे पुनः रूपांतरण शैल का निर्माण होता है। और पुनः रूपांतरण अत्यधिक तापमान और भूगर्भिक हलचल के फलस्वरूप संभव होता है। और कायांतरित चट्टान का निर्माण में रूपांतरण मुख्य क्रिया है, यह निम्नांकित प्रकार की होती है। इसमें आप देखेंगे कि अति रूपांतरण, तो इसमें आप लोगों को देखने को मिलेगा तापमान और तापमान और दबाव के कारण जब पुनः रूपांतरित चट्टान का रूपांतरण होता है तब उसे आप लोग अति रूपांतरण कहते हैं। भौतिक रूपांतरण, जब तापमान, भार अथवा एवं दबाव के कारण चट्टानों का आकार पूर्ण रूपेण परिवर्तित होता है तब इसे भौतिक रूपांतरण की संज्ञा प्रदान की जाती है। एक आप देखेंगे रासायनिक रूपांतरण, जब चट्टानों की पुराने खनिजों का नवीन रूप बन जाता है तब इसे रासायनिक रूपांतरण के रूप में आप लोग जानते हैं, ठीक है। रूपांतरण के कारक देखें तो चट्टानों के रूपांतरण के निम्नांकित महत्वपूर्ण कारक हैं। इसमें आप देखेंगे मूल चट्टानें तापमान की अधिकता के कारण पिघल जाती हैं और फलस्वरूप इनका रूप परिवर्तित हो जाता है। इस प्रकार तापमान एक महत्वपूर्ण कारक है। इसमें दो आप देख रहे हैं कि देखिए लावा निकल रहा है, उससे निर्मित हो रही अग्नि सेल, अग्नि चट्टान, उसे आप देखिए अगर फिर से गर्म किया जाए तो फिर से भी तो वो आप देखते हैं कि गर्म होगी तो फैलेगी, उस पर आप देखेंगे कि क्या होगा, उसका रूप परिवर्तित होगा। तो उसी की बात हो रही है। इसमें तापमान मुख्य कारक है। पर्वत निर्माणकारी घटनाओं के समय अंतर्जात बल यानी कि अंदर वाले बल क्षेत्र संचलन होता है और दबाव अथवा संपीड़न उत्पन्न हो जाता है और फलस्वरूप चट्टानों में मोड़े पड़ती हैं और इसमें इनका रूप परिवर्तित हो जाता है। स्पष्ट है दबाव अथवा संपीड़न द्वारा महत्वपूर्ण कारक है इसका दूसरा, ठीक है।
ऑक्सीजन अथवा कार्बन डाइऑक्साइड के जल के सहयोग के कारण इसमें घुलनशील पदार्थ घुल जाते हैं और जल इनका परिवहन कर लेता है और फलस्वरूप रूपांतरित सेल का निर्माण होता है और फलस्वरूप घोल को रूपांतरण का कारक स्वीकार किया जाता है। तो ये भी आप देखेंगे कारक है इसमें। रूपांतरण के कारक अगर आप देखें तो रूपांतरण के कारण तथा क्षेत्र भिन्न भिन्न होते हैं और फलस्वरूप भिन्न भिन्न प्रकार के रूपांतरित चट्टानों का निर्माण होता है और रूपांतरण के महत्वपूर्ण निम्नांकित महत्वपूर्ण प्रकार हैं। ये आप लोग नीचे देखिए, इनसे भी क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है। रूपांतरण के प्रकार वर्गीकरण के आधार पर रूपांतरण में भाग लेने वाले कारकों के अनुसार इसमें तापीय रूपांतरण है, क्षेत्रीय रूपांतरण आप लोगों को देखने को मिलेगा। और आप देखिए इसमें जलीय रूपांतरण, ताप जलीय रूपांतरण और दूसरा रूपांतरण के क्षेत्र के अनुसार तो इसमें सन स्पर्शीय रूपांतरण, क्षेत्रीय रूपांतरण देखने को मिलेगा, ठीक है। और उपयुक्त वर्गीकरण से काया, कायांतरित चट्टानों के निर्माण की क्रियाविधि के साथ साथ प्रकार का प्रकारों का भी बोध होता है। एक अन्य निम्नांकित सामान्य वर्गीकरण किया जा सकता है, तापीय रूपांतरण, क्षेत्रीय रूपांतरण, जलीय रूपांतरण, ताप जलीय रूपांतरण। इसमें आप अगर तापीय रूपांतरण की बात करें तो ज्वालामुखी उद्गार तथा चट्टानों के पारस्परिक सहयोग से तापीय रूपांतरण उत्पन्न होता है। इसे संस्पर्शीय रूपांतरण भी कहा जाता है। यह रूपांतरण अत्यंत तीव्र गति से होता है और वास्तव में ज्वालामुखी उद्गार के कारण तप्त मैग्मा का तापमान इतना अधिक होता है कि वह आसपास की चट्टानों को द्रवित कर देता है, यानी कि उन्हें भी पिघला देता है। और द्रवित पदार्थों के उद्गार की समाप्ति के बाद पुनः उनका शीतलन यानी कि पुनः ठंडी होंगी और फलस्वरूप उनकी रूप परिवर्तित हो जाते हैं और इन्हें रूपांतरित शैल यानी चट्टान कह देते हैं आप लोग, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। तापीय अथवा संस्परीय रूपांतरण आप लोगों को दिखाई दे रहा है। लावा बहुत गम गर्म होता है, हमें आपको लगता है कि ये ऐसा है वैसा है, इसके इसके रास्ते में जो भी पड़ेगा वो रूप ही मोम की तरह पिघल जाएगा। यह आप देखिए क्षेत्रीय रूपांतरण, ताप तथा संपीड़न के कारण जब विशाल क्षेत्र की चट्टानों में रूपांतरण होता है तब इसे क्षेत्रीय रूपांतरण की संज्ञा प्रदान की जाती है। वास्तव में इस रूपांतरण में संपीड़नात्मक बल के द्वारा विस्तृत क्षेत्र की चट्टानों का अवतलन होता है और अधोगामी अवतलित चट्टानों नीचे तापमान अधिक होने के कारण द्रवित यानी कि पिघल जा हो जाती हैं। बाद में शीतलन यानी कि ठंडे ठंडे के कारण से रूपांतरित सेल का निर्माण होता है और क्षेत्रीय रूपांतरण की क्रिया अधिकांशतः पर्वत निर्माण काल और उनके क्षेत्रों में होती है। कभी कभी संपीड़न बल के कारण स्थलखंडों का क्षैतिज संचलन होता है और इससे दबाव की शक्ति उत्पन्न होती है और फलस्वरूप चट्टानों के भौतिक रूप में परिवर्तित परिवर्तन उत्पन्न हो जाता है। इसे गतिक रूपांतरण की संज्ञा दी जाती है और इस प्रकार संपीड़न बल से स्थलखंड का अवतलन होता है, तब ऊपर से दबाव की क्रिया कार्य करती है, फलस्वरूप चट्टानों की व्यवस्था में रूपांतरण हो जाता है। और इनके आप देखेंगे कि इनके भौतिक गुणों में परिवर्तन हो जाता है। यह रूपांतरण स्थितिक रूपांतरण कहलाता है। यह क्रिया भी अधिकांशतः पर्वत निर्माण होने वाले क्षेत्रों के आसपास ही चट्टानों में होती है। जलीय रूपांतरण, जल के गुण परिवर्तन तथा भार में वृद्धि से उत्पन्न दबाव से शैलों में परिवर्तन होता है। इसे जलीय परिवर्तन अथवा रूपांतरण की संज्ञा दी जाती है। भूतल पर प्राकृतिक अथवा मानवीय कारणों से किसी स्थान पर जल की जल जब विशाल राशि एकत्रित होती है तब इसमें भार के कारण नीचे के चट्टानों में अवतलन होता है और इससे इसके उसके भौतिक गुणों में परिवर्तन हो जाता है और इसे जलीय रूपांतरण कहा जाता है। और इसी प्रकार जल में जब जल में जब विशिष्ट गुणों वाले अनन्य रासायनिक पदार्थ मिल जाते हैं तो रासायनिक क्रियाओं से चट्टानों में परिवर्तन हो जाता है और कालांतर में चट्टानों का रूपांतरण हो जाता है। इसे जलीय रूपांतरण की आप लोग संज्ञा दे लेते हैं। ये आप देखिए परतदार चट्टान हो गई, दबाव दबाव, ठीक है, और संपीड़न के कारण आप देख रहे हैं बलन पड़ जा रहा है, तो ये रूपांतरण क्षेत्रीय रूपांतरण हो गया। एक ताप जलीय रूपांतरण, भूपट भूपपड़ी की नीचाई वाले भागों में कभी-कभी गर्म जल की राशि विद्यमान रहती है और इस जल के भार एवं दबाव के कारण चट्टानों में जब रूपांतरित रूपांतरण होता है तब इसे ताप जलीय रूपांतरण की संज्ञा प्रदान की जाती है गर्म जल के द्वारा। भूगर्भित इतिहास के विश्लेषण से ज्ञात होता है कि अवसादी तथा आग्नेय चट्टानों का बड़े पैमाने पर रूपांतरण हुआ है और ताप जलीय रूपांतरण इतना सक्रिय नहीं हो सकता कि विशाल स्थलों पर स्तर पर शैलों का रूपांतरण हो सके। इसके द्वारा केवल लघु क्षेत्रों की शैलों की ही रूपांतरण की क्रिया को समझा जा सकता है। और रूपांतरित शैलों का वर्गीकरण आप लोगों को देखें तो मौलिक चट्टानें चट्टानों, आग्नेय तथा अवसादी शैलों के रूपांतरण से रूपांतरित शैल का निर्माण होता है और विशेष परिस्थितियों को छोड़कर सभी परिस्थितियों में निर्मित आग्नेय शैलों में मूल चट्टानों के कुछ मौलिक गुण अवश्य होते हैं और फलस्वरूप किस मूल चट्टान से इसका रूपांतरण हुआ है इसकी पहचान की जा सकती है। और इस आधार पर रूपांतरित शैल को निम्नांकित दो वर्गों में विभाजित किया जाता है। एक आप देखेंगे अवसादी रूपांतरित चट्टान और दूसरी है आग्नेय रूपांतरित चट्टान। और उपयुक्त वर्गीकरण से सभी प्रकार की रूपांतरित चट्टानों का बोध होता है, परंतु कभी-कभी चट्टानों में अति रूपांतरण हो जाता है और फलस्वरूप इस समय मूल चट्टान के गुण में इतना परिवर्तन हो जाता है कि इसकी पहचान करना असंभव हो जाता है। और अवसादी रूपांतरित चट्टानें ताप एवं संपीड़न के कारण जब अवसादी सेलों का रूपांतरण होता है तब इसे आप लोग अवसादी रूपांतरित सेल की संज्ञा दे देते हैं। और इस प्रकार की रूपांतरित सेल अपनी मूल चट्टान से बहुत भिन्न होती है। सेल, अवसादी सेल, स्लेट, संगमरमर, क्वार्टजाइट आदि प्रमुख चट्टानें जिनका रूपांतरण अवसादी सेल से ही निर्मित हुआ है। ठीक है, आग्नेय अवसादी सेल ताप एवं दबाव की क्रिया से जब आग्नेय सेल का रूपांतरण होता है तब आग्नेय सेलों के भौतिक और रासायनिक गुणों में काफी परिवर्तन हो जाता है और इसे आग्नेय अवसादी सेल की संज्ञा प्रदान की जाती है। नीस इसका प्रमुख दृष्टांत है, उदाहरण है। ठीक है, महत्वपूर्ण रूपांतरित सेल है आपकी, इनसे क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है। महत्वपूर्ण रूपांतरित सेल, कुछ महत्वपूर्ण सेल जिनका रूपांतर अवसादी और आग्नेय सेलों के रू, के रूपांतरण द्वारा हुआ है, इन्हें जरूर आप लोग पढ़ लीजिएगा।
इसमें आप देखेंगे संगमरमर, मार्बल, दबाव के कारण लाइम स्टोन की चट्टानों, चट्टान काफी गहराई तक चली जाती हैं और इससे से कैल्शियम कार्बोनेट के कण के कैल्साइट में परिवर्तित हो जाते हैं और फलस्वरूप नवीन चट्टानों का निर्माण होता है, इसे जिसे संगमरमर की चट्टानें कहते हैं। और अत्यधिक दबाव के कारण इनका रूपांतरण होता है और इनमें जीवावशेष नष्ट हो जाते हैं और डोलोमाइट तथा खड़िया भी अधिक ताप के कारण संगमरमर के रूप में परिवर्तित हो जाती है। तो ये आप लोग याद रखिएगा इसमें, ठीक है। और सिल्ट, इसे इस बारीक कणों वाली चट्टान का निर्माण अधिक ताप और दबाव के कारण होता है। इसमें फोली फोली एरोन का विकास बहुत अच्छी तरह से हुआ रहता है। अत्यधिक ताप के कारण चीका तथा अन्य तत्व सिस्ट के रूप में बदल जाते हैं। सिस्ट में कभी-कभी परतें भी आप लोगों को देखने को मिलती हैं, तो ये भी याद रखिएगा इसमें। और इसमें आप देखेंगे कि स्लेट, जब परतदार सेलों तथा सेल के रूपांतरण से स्लेट का निर्माण होता है, यदि दबाव की शक्तियां अधिक वेगवती होती हैं तब इसमें अभ्रक की मात्रा अधिक होती है। इस पर अपक्षय की क्रिया बड़ी सरलता से होती है। नीस, नीस का निर्माण ग्रेनाइट के रूपांतरण से होता है। इसमें कणों का आकार अपेक्षाकृत बड़ा होता है, अपक्षय की क्रिया इस पर आसानी से होती है। क्वार्टजाइट बलुआ पत्थर के रूपांतर से इसका निर्माण होता है। रूपांतरण के बाद यह अत्यंत कठोर हो जाती है। इसमें क्वार्ट, क्वार्टजाइट खनिज की मात्रा अधिक होती है। और चूना पत्थर डोलोमाइट से संगमरमर, बलुआ पत्थर से क्वार्टजाइट, सेल से स्लेट और तथा फेलनाइट, कांग, कांग्लोमरेट और बड़े कणों वाली अग्नेय सेल से नीस, महीन कणों वाली परतदार और अग्नेय सेल से शिष्ट, गैब्रो से सर्पेंटाइन कायांतरित चट्टानों का निर्माण होता है, ठीक है। चट्टानों का आर्थिक प्रभाव अगर आप लोग देखें, आर्थिक महत्व क्या है इनका, तो चट्टानों का प्रभाव न केवल मानव की आर्थिक क्रियाओं पर पड़ता है बल्कि इनसे जीव जंतुओं, प्राकृतिक वनस्पतियों आदि प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से प्रभावित होते हैं चट्टानों से। आग्नेय अवसादी और कायांतरित चट्टानों की भी अपनी पृथक पृथक विशेषताएं हैं और जिनका पृथक पृथक प्रभाव मानव की क्रियाओं उनकी उसकी अर्थव्यवस्था पर भी पड़ता है। और वास्तव में चट्टानें खनिज का भंडार भी हैं। आग्नेय चट्टानों में सोना, चांदी, तांबा, जस्ता, सीसा, रेडियम, क्रोमाइट, अभ्रक, गंधक, मैग्नेसाइट, मैग, मैग्नीज आदि आपको देखने को मिलेंगी। एक इसमें आग्नेय चट्टानों में। अवसादी चट्टानों में क्या क्या देखोगे? कोयला, लिग्नाइट, प्राकृतिक गैस, पेट्रोलियम, जिप्सम, बलुआ पत्थर, चूना पत्थर, इमारती पत्थर। जो इमारत बनाते हैं उसमें जो पत्थर उपयोग होता है ना, वो आप देखेंगे कि जो अवसादी चट्टान है ना उसी से लाया जाता है, ठीक है। इमारती पत्थर, सेंथा, सेंधा नमक, जो सेंधा नमक आप लोग लिखते हैं ना, ये भी आप देखिए अवसादी चट्टानों से निकला हुआ है। डोलोमाइट आदि तथा कायांतित चट्टानों से आप देखिए चुंबकीय लोहा, हीरा, ग्रेफाइट, संगमरमर, और आप देखेंगे कि आदि खनिज पदार्थ पाए जाते हैं और इन्हीं खनिजों के आधार पर अनेक उद्योगों, उद्योग विकसित किया जाता है और इसके खन, इसके विपरीत खनिज संसाधनों की दृष्टि से निर्बल देशों और क्षेत्रों में अल्प विकसित अर्थव्यवस्था होती है और भिन्न भिन्न खनिजों का भिन्न भिन्न आर्थिक महत्व भी है। फेल्सपार का प्रयोग पार्सेलेन और चाय, चाइना पाउडर बनाने, क्वार्ट्ज का प्रयोग कांच में व रेगमार, रेडियो व टेलीविज़न के ट्रांसमीटरों में, अभ्रक का प्रयोग गर्नेट पेपर बनाने में, टेल्क का प्रयोग रंग, मृत्तिका मृत्तिका शिल्प व प्रसाधन सामग्री बनाने में, ग्रेफाइट का प्रयोग इलेक्ट्रोड बनाने में, जिप्सम का प्रयोग मुख्य रूप से पेरिस प्लास्टर बनाने में किया जाता है। इसके अलावा कोयला, खनिज तेल, यूरेनियम, थोरियम आदि खनिज संसाधनों की प्राप्ति चट्टानों से होती है और जिनसे मानव को अधिक क्रियाएँ ही नहीं वरन उनकी संस्कृति भी प्रभावित होती है। और वर्तमान समय में मनुष्य ने अनेक नवीन विधियों, प्रविधियों की खोज कर लिया है, जिससे काफ़ी गहराई में स्थित चट्टानों से अनन्य खनिजों का निष्कर्षण किया जाने लगा है। और दुर्गम जटिल स्थानों पर जहाँ उत्कर्षण कार्य किया जाता है वहाँ पर मानव की दो क्रियाएँ विकसित होने लगती हैं। उत्कर्षण उनकी अनेक एवं उनकी अनेक सहायक क्रियाएँ खनिज प्राप्ति क्षेत्रों में होती हैं, जिससे जनसंख्या की वृद्धि होती है जाती है और खनिज निष्कर्षण क्षेत्रों में निकट ही अनेक उद्योगों की सहायता सहायक इकाइयाँ स्थापित होने लगती हैं और जैसे औद्योगिक क्रियाएँ विकसित होती हैं। अब देखिए जहाँ कोयला उत्पन्न होता है वहाँ आप देखते हैं कि और भी उद्योग धंधे लागू होने लगते हैं। चट्टानों के गुणों में भिन्नता होती है, कठोर तथा मुलायम और प्रवेश अथवा अप्रवेश आदि चट्टानों का प्रभाव वनस्पति, यातायात, कृषि, बाँध निर्माण आदि पर पड़ता है। यदि चट्टानें कठोर हैं तो इनमें सृजित मृदा अनुर्वरक होती है, इसमें जल ग्रहण क्षमता नहीं होती है, यानी कि खेती के लिए उपयुक्त नहीं है और फलस्वरूप कृषि कार्य संभव नहीं होगा। और इसी प्रकार मुलायम चट्टानों से उर्वरक मिट्टी का निर्माण होता है, यानी कि जो मुलायम चट्टान होगी वहाँ आप देखते हैं कि खेती के लिए अच्छी रहेगी और जिससे कृषि कार्य अधिक होगा। कठोर चट्टाने वाले क्षेत्र ऊबड़ खाबड़, मुलायम चट्टानों वाला क्षेत्र समतल होता है और समतल क्षेत्रों में सड़क रेल मार्गों का निर्माण आसानी से हो सकता है। विश्व स्तर पर समतल मैदानों में रेल सड़क मार्गों का जाल बिछा है। कठोर चट्टानें चट्टानी क्षेत्र बाँध निर्माण के लिए उपयुक्त होती हैं। कठोर उग्र चट्टानें नग्न चट्टानों वाले क्षेत्र वनस्पति से रहित होते हैं, जबकि अन्य क्षेत्र साधन वनस्पतियों से युक्त होते हैं। फिर आप देखें चट्टानों के गुणों का अभाव, गुणों का प्रभाव स्थलाकृतियों पर पड़ता है। स्थलाकृतियां मानव की आर्थिक क्रियाओं, आवास व्यवस्था, जनसंख्या घनत्व आदि को प्रभावित करती हैं। जो चट्टानें मुलायम होती हैं उनका अपरदन अपरदनात्मक विक्रमों द्वारा शीघ्र कर लिया जाता है और क्षेत्र विशेषतर समतल मैदान के रूप में परिवर्तित हो जाता है। इस पर कृषि कार्य बेहद स्तर पर किया जाता है। साथ ही साथ जनसंख्या का जमाव अधिक होता रहेगा। जहाँ खेती रहेगी, आसानी से पानी की व्यवस्था रहेगी, लोग वहीं बसना पसंद करेंगे। इसी प्रकार की जो चट्टानें कठोर होती हैं उनका अपरदन बहुत कम होता है तथा क्षेत्र विशेष पर ऊबड़ खाबड़ स्थलाकृतियों का विकास होता है। तो यहाँ लोग किस लिए जाएँगे बसने, और यह क्षेत्र कृषि और बसाव के लिए अयोग्य होता है। फलस्वरूप यहाँ पर जनसंख्या का घनत्व बहुत कम देखने को मिलेगा।
पृथ्वी की बाह्य खोल जिसे पपड़ी कहा जाता है, यह ठोस चट्टानी भाग है। यदि चट्टानी अवतरण नहीं होता तो भू सतह पर कुछ नहीं होता। मनुष्य उसकी आर्थिक क्रियाएं, वनस्पतियां, जीव जंतु आदि किसी के अस्तित्व की कल्पना नहीं की जा सकती थी। और वास्तव में भूगर्भिक क्रियाओं से चट्टानों में तोड़ मरोड़ की क्रियाएं होती हैं और जिनमें वर्षा का जल संचित होने होता रहता है और यह जल विभिन्न स्रोतों के रूप रूप पशुओं के पीने, सिंचाई करने आदि में किया जाता है। और मानव संस्कृति का प्रारंभिक पत्थरों के उपयोग से हुआ है, ये आप लोगों ने इतिहास में पढ़ा होगा, ठीक है। और पुरापाषाण काल, नवपाषाण काल में मानव अपनी सुरक्षा और अनेक आवश्यकताओं की पूर्ति पत्थरों की सहायता से करता था। आप देखिए कि शिकार करने के लिए पत्थरों का उपयोग, पत्थरों के औजारों का उपयोग करता था। विभिन्न प्रकार के औजार, हथियारों का निर्माण पत्थरों से उस कर उसने संस्कृति की आधारशिला रखी। पत्थरों के टुकड़ों को जोड़ जोड़ कर भवन का निर्माण का रूप दिया देने लगा। संस्कृति के विकास के साथ पत्थरों का उपयोग बढ़ता गया और जिसके इनके विशाल अट्टालिकाओं, किलों, पुलों आदि का निर्माण किया जाने लगा। इसके अलावा मनुष्य की अनेक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए इसका उपयोग किया जाने लगा। पर्वतीय तथा पठारी क्षेत्रों में इस समय भी इसका प्रयोग बेहद स्तर पर किया जाता है। और स्पष्ट है कि चट्टानें एवं इनके विभिन्न उपादान मनुष्य की सांस्कृतिक संस्कृति के सहगामी भी हैं। जो आप लोग आग्नेय चट्टान पढ़ते हैं ना, इसमें आप देखते हैं ग्रेनाइट के बारे में पढ़ते हैं, बेसाल्ट के बारे में पढ़ते हैं, फिर आप देखते हैं ग्रेवो के बारे में पढ़ते हैं, बिटुमिनस कोयला के बारे में आप लोग पढ़ते हैं। तो इन्हीं के अगर हम लोग रूपांतरित नाम देखें ना, रूपांतरित भाग देखें ना, तो ग्रेनाइट का नीस हो जाता है और बेसाल्ट का सिल्ट सिस्ट हो जाता है और सिल्ट सिस्ट, और गेब्रो का सर्पेंटाइन हो जाता है, बिटुमिनस कोयला का ग्रेफाइट में बदल जाता है, ठीक है, ये रूपांतरित हो जाता है। वहीं अवसादी अगर हम देखें तो जैसे सेल है तो ये स्लेट में बदल जाती है, चूना पत्थर है ये संगमरमर में बदल जाता है, रूपांतरित चट्टान है संगमरमर, ठीक है। और बलुका पत्थर क्वार्टजाइट में बदल जाता है, डोलोमाइट संगमरमर में बदल जाता है, लिग्नाइट कोयला एंथ्रेसाइट कोयला में बदल जाता है। और रूपांतरित में अभी आप देखते हैं कि वो पुनः रूपांतरित हो जाता है, स्लेट जैसे फाइलाइट में, फाइलाइट सिस्ट में बदल जाता है, ठीक है। तो ये आप लोग याद रखिएगा। और इस तरह से आप देखेंगे कि आपकी चट्टानों की कहानी खत्म होती है और मुझे लगता है कि समझ में आ गया होगा। एक से दो बार आप लोग देखेंगे सब कुछ समझ में आ जाएगा। और अगली क्लास में हम लोग अपरदन की, अपरदन की जो अभिकर्ता है उन पर बात करेंगे। हम लोग अपरदन के बारे में हम लोग बात करेंगे, जानेंगे, बहुत कुछ जानने के लिए है इसके बारे में, तो ज़रूर आप लोग इंतजार करिए, मिलिए। और मेरे लिए कुछ हो आपके पास सुझाव, सवाल, तो आप लोग नीचे भेजिएगा, ठीक है। आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए, आपके लिए शुभकामनाएं हैं।